हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है ILECTRONICS INDIA। मैं लोटन फिर लेके आए हुए एक नया वीडियो। देख सकते हैं हमारे पास Sony WEGA company का हमारा एक 21 इंच का टीवी लेके आया हूँ। इस टीवी का प्रॉब्लम देखूंगा, SOLUTION करके ही बताऊंगा। तब तक हमारा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और मेरा चैनल पे जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, इस टीवी का प्रॉब्लम क्या है वो पहले देख लेते हैं। दोस्तों जब मैं टीवी को पावर देता हूँ, पावर देने के बाद जो हमारा पावर इंडिकेटर होता है, पावर इंडिकेटर जल जाता है। और जलने के बाद टीवी पे जो साउंड आना चाहिए वो साउंड भी आ जाता है। लेकिन साउंड आने के बाद जो पिक्चर आ रहा है, देखिए मैं साउंड को कम कर देता हूँ क्योंकि कॉपीराइट पे आ जाएगा। और ये देखिए हमारा पिक्चर कैसे है, वो पिक्चर हमारा पूरी तरह से क्लियर नहीं है और हमारे टीवी पे जो पिक्चर आना चाहिए सही तरीके से वो नहीं आ रहा है। और इसी का प्रॉब्लम के लिए मैं ये वाला वीडियो बना रहा हूँ। और ये वीडियो लास्ट तक देखते रहिए, नहीं तो पता नहीं चलेगा। आप लोग तो ये ब्लोअर सिस्टम का जो प्रॉब्लम आ रहा है, पिक्चर ब्लोअर, वो वाला प्रॉब्लम तो सॉल्व कर लेंगे, लेकिन जो मार्केट में बेस मिलता है और ओरिजिनल जो बेस होता है वो बेस का डिफरेंस क्या है और इसका डिफरेंस के बाद क्या करना चाहिए, वो वाला सिस्टम को, अ, मार्केट वाला जो बेस होता है और ओरिजिनल वाला जो बेस होता है, ओरिजिनल बेस चेंज करके मार्केट वाला बेस कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, उसका पिन कुछ अलग होता है। और इसीलिए मैं ये वाला वीडियो बना रहा हूँ, वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। तो अब तक मैं टीवी को ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों मैंने टीवी को ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद ये रहा हमारा 21 इंच का सोनी का ओरिजिनल ट्यूब है और इसका योक कॉयल, ये रहा बेस पीसीबी और ये रहा मेन पीसीबी। दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम आया है ये हमारा मेन पीसीबी का प्रॉब्लम नहीं है, ये हमारा बेस पीसी का प्रॉब्लम, प्रॉब्लम है। और जो हमारा ये जो फोकस का जो पीसेट होता है, फोकस पीसेट जो काम करता है, जो स्क्रीन को क्लियर करने के लिए, फोकस जो डाउन हो गया है, क्लियर नहीं हो रहा है, वो वाला सिस्टम काम करता है ये वाला बेस से। और ये बेस को चेंज करने से ये वाला प्रॉब्लम तो सॉल्व हो जाएगा। और इसको ओपन करके दिखाता हूँ क्यों ये वाला वीडियो बना रहा हूँ, नहीं तो आप लोग तो बोलेंगे क्या वो बेस चेंज करने के लिए ये वाला वीडियो क्यों बना रहा है। दोस्तों क्या हुआ, ये वाला बेस जो होता है, ये वाला हमारा ओरिजिनल सोनी का ओरिजिनल बेस था, लेकिन जो मार्केट में बेस मिल जाता है वो वाला बेस होता है ये वाला। इसका जो पिन है, पिन सेम है, डबल फोकस का है, ये वाला डबल फोकस का है। लेकिन इस पे क्या होता है, हमारा ये डबल फोकस का जो कनेक्शन है, एक तो दो फोकस का कनेक्शन भी इस पे दिया गया है, लेकिन ये जो कंपनी वाला जो बेस था, ये बेस पे ये वाला फोकस का पिन दिया गया है कनेक्शन, लेकिन ये वाला ओपन है, ये वाला कनेक्टेड ही नहीं है। और ये वाला कनेक्शन कहाँ पे लगा हुआ है वो देखने के लिए इसको पीछे से घुमा लीजिए। ये वाला जो पिन दिख रहा है, ये वाला पिन हमारा वही फोकस का कनेक्शन है और ये हमारा ग्राउंड का कनेक्शन है, जो अंदर में जो दो पाती लगा रहता है वो फोकस का क्लियर करता है वो वाला सिस्टम के लिए। और ये वाला भी एक ग्राउंड दिया गया है, ये तीन ग्राउंड का एक बेस है। और दोस्तों ये वाला जो बेस लेके आया हूँ मार्केट से, ये दो बेस दो ग्राउंड के ग्राउंड के साथ कनेक्टेड है दो, लेकिन इस पे तीन ग्राउंड के साथ कनेक्टेड है। यही सिस्टम को समझने के लिए, आप लोगों को समझाने के लिए ये वाला वीडियो बना रहा हूँ। इसको क्या करना है, इस पे तो दो जो कनेक्शन है, दो फोकस देंगे तो इस पे दो फोकस का कनेक्शन नहीं है, एक फोकस का कनेक्शन है। इस पे देंगे तो इस पे अंदर में कुछ प्रॉब्लम होगा, क्योंकि ये वाला फोकस भी क्लियर नहीं करेगा और अंदर में बेस का अंदर में स्पार्किंग होगा। और ये वाला पॉइंट पे जो फोकस का कनेक्शन देंगे तो क्या होगा, इस पे जो पाती लगा रहता है, इस पे जो पाती लगा रहता है वो दो पाती पे जो जो सिस्टम को अप डाउन करके कंट्रोल में ले आ जाता है, वो वाला सिस्टम काम नहीं करेगा, तो ये वाला पीसेट काम नहीं करेगा तब। इसीलिए ये तो हमारा डायरेक्ट ये वाला फोकस के साथ कनेक्टेड है, ये वाला पिन के साथ ये वाला हमारा डायरेक्ट कनेक्शन है, लेकिन पीछे साइड पे ग्राउंड नहीं है। और ये वाला जो कनेक्शन है इसके साथ कनेक्टेड है, लेकिन इसके पीछे साइड पे ग्राउंड है। इसीलिए ही मैं ये वाला वीडियो बनाऊंगा और मैं दोनों बेस को भी खोल के दिखाऊंगा, क्योंकि दोनों बेस का डिफरेंस क्या है। ठीक है, मैं दोनों बेस को खोल लेता हूँ और खोल के पूरी तरह से ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों मैंने दोनों बेस को खोल के ओपन कर चुका हूँ और ये देखिए हमारा लोकल वाला बेस जो सॉरी दोस्तों मार्केट वाला बेस, और ये रहा हमारा ओरिजिनल जो था हमारे सोनी टीवी पे वो वाला बेस। ये दोनों को मैं ओपन किया हूँ, बेस का अंदर में ही ओपन किया हूँ और देखिए क्या क्या दिख रहा है। ये देखिए जो ओरिजिनल बेस था उसका अंदर ये वाला हमारा जो है एक ग्राउंड था, एक ग्राउंड था। और जो ये फोकस का कनेक्शन है, ये फोकस हमारा रेजिस्टेंस के साथ एक वाला, ये पहला वाला जो पिन है फोकस वाला पिन, इस वाला पिन पे जा रहा था, ये वाला पिन पे जा रहा था। लेकिन दूसरा वाला जो पिन है, ये जो दूसरा वाला पिन दिख रहा है, ये दूसरा वाला पिन पे हमारा यही वाला पाती लगा हुआ है। ये पाती कहाँ से कनेक्टेड था, ये देखिए हमारा ये बाहर निकल कर आया है। जो इस वाला दूसरा वाला जो ग्राउंड था ये वाला ओपन किया गया है। मतलब क्या हुआ, हमारा एक तो ये ग्राउंड हो गया है पहले वाला, एक तो ये ग्राउंड हो गया है, दूसरा वाला जो हमारा फोकस का जो निक का कनेक्शन था, डबल फोकस का ये पीसी ये निक है, ये दूसरा वाला जो निक का जो फोकस का पॉइंट था वो हमारा डायरेक्ट ग्राउंड किया गया है जो ओरिजिनल बेस पे। और ये वाला तो हमारा ग्राउंड था जो हमारा पाती के साथ कनेक्टेड है, और ये दूसरा वाला बेस ये जो बेस का कनेक्शन है, जो फोकस का कनेक्शन है, वो ई से कनेक्टेड है, कनेक्ट होगा ये वाला पॉइंट पे, और ये वाला पाती से स्पार्किंग करके हमारे पिक्चर को कंट्रोल करता है, ठीक है। ये वाला हमारा ओरिजिनल बेस था, लेकिन ये जो पिन है, ये पिन और ये दूसरा वाला पी, जो हमारा बेस का पिन है, ये सेम है, और इस पे भी एक ग्राउंड लगा हुआ है और दूसरा इस पे भी एक ग्राउंड लगाया हुआ है, लेकिन इस पे एक ग्राउंड था, दूसरा ग्राउंड था इस पे, लेकिन इस पे एक ही ग्राउंड दिया गया है, लेकिन ये तीसरा वाला जो ग्राउंड था वो तीसरा वाला ग्राउंड नहीं है। इसीलिए ये बेस को कनेक्ट करेंगे तो क्या होगा, अब तो ये डायरेक्ट एक फोकस का जो ई एस टी का कनेक्शन है उसको कनेक्ट कर देंगे इस पे, लेकिन ये दूसरा वाला फॉल्स रह जाएगा। तब क्या होगा, इसको कनेक्ट करने के बाद बेस का अंदर में स्पार्किंग होगा, क्योंकि ये ग्राउंड के साथ कनेक्टेड नहीं है। क्यों कनेक्टेड नहीं है, ये जो दूसरा वाला जो बेस का जो पॉइंट है, दूसरा वाला जो फोकस का पॉइंट होता है, वो फोकस का पॉइंट हमारा डायरेक्ट इस पे कनेक्टेड है, जो ग्राउंड के साथ जो पॉइंट होना चाहिए था इस वाला पॉइंट को, वो नहीं है। और तीसरा वाला जो इस पे जो ग्राउंड दिया गया है, ये ग्राउंड तो है, ये ग्राउंड हमारा ये दूसरा वाला जो ई का जो पॉइंट होता है वो कनेक्टेड है जो रेजिस्टेंस और पाती के साथ। मैं इसको भी ओपन करूंगा तो समझने में आसानी आसान होगा, ठीक है। मैं इसको खोल लेता हूँ, खोलने की दिक्कत हो रहा है, हाँ खोल लिया। दोस्तों देखिए, ये वाला सिस्टम को चेक कर लीजिए और ये वाला सिस्टम को चेक कर लीजिए, दोनों को चेक करने से पता चल जाएगा। क्योंकि ये देखिए, ये पहला वाला जो हमारा पॉइंट था जो ई से कनेक्ट होगा, ई का वायर कनेक्ट होगा, और ये वाला हमारा हो गया ग्राउंड, जो ये वाला ग्राउंड था ये पाती के साथ डायरेक्ट देखिए एक पाती के साथ कनेक्ट है जो ग्राउंड के साथ कनेक्ट होगा। और तीसरा वाला जो ग्राउंड है जो हमारा फोकस के साथ कनेक्ट होना चाहिए, वो फोकस हमारा डायरेक्ट ग्राउंड किया गया था ये ओरिजिनल बेस पे, लेकिन ये नया वाला बेस पे हमारा डायरेक्ट फोकस का कनेक्शन दिया गया है, इस पे हमारा ग्राउंड नहीं है। इसीलिए ये जो पाती का ग्राउंड है इसको भी ग्राउंड करना चाहिए, नहीं तो अंदर में क्या होगा, जब इसको ग्राउंड कर दिया, इसको मैंने फोकस का कनेक्शन दे दिया, तो इस पे जो स्पार्किंग करेगा वो जाके इस पे भी स्पार्किंग होगा, क्योंकि ये ग्राउंड के साथ कनेक्टेड नहीं है। इसी यही समझने के समझ समझ समझाने के लिए दोस्तों मैं ये वाला वीडियो बना रहा था, और आप लोगों को आसानी होगा जो मार्केट में मिल जाता है ये डबल वाला बेस, डबल फोकस वाला बेस, ये सिंगल फोकस वाला बेस। सिंगल फोकस पे तो आप लोग को ग्राउंड डायरेक्ट मिल जाता है, लेकिन डबल फोकस पे हमारा ग्राउंड नहीं मिलता है। आप लोग मार्केट से एक बेस खरीद के लेके आएंगे, उसको कनेक्ट करेंगे, अंदर में जो हमारा बेस है, नया वाला बेस है, अंदर में स्पार्किंग करते करते रहेंगे। तब क्या होगा, आप लोग समझ में, आप लोगों को समझ में नहीं आएगा तो आप लोग आप लोग फिर से मार्केट में जाएँगे तो सिंगल वाला बेस दीजिए तो आप लोगों को दुकानदार वो सिंगल वाला बेस देंगे। एक बार डबल वाला बेस दे दिया, एक बार सिंगल वाला बेस दे दिया, आप लोगों को ढूंढना में दिक्कत होगा। इसीलिए ही डबल वाला बेस को कनेक्ट कैसे करते सिंगल वाला बेस पे, वही बताने के लिए वाला वीडियो बना रहा हूँ। तो क्या हुआ, ये जो हमारा पहले वाला फोकस, दूसरा वाला फोकस, ये दूसरा वाला फोकस को गाउन कर देना है। वो पीछे साइड से गाउन करना कर दिया था ये वाला नया जो हमारा ओरिजिनल वाला बेस था, इसको क्या करेंगे, नया वाला बेस पे एक वायर लेंगे, वायर लेके कनेक्ट कर लेंगे, जैसे ये वाला वायर को कनेक्ट करते हैं, और कनेक्ट करने के बाद उसको मैं गाउन कर दूंगा, तो ये डायरेक्ट गाउन हो जाएगा। तो इस वाला सिस्टम को सॉल्व हो जाएगा। देखिए कैसे मैं कनेक्ट करता हूँ, तो कनेक्ट करने से आसान हो जाए हो जाएगा। और जो इस वाला बेस, इस वाला कनेक्शन को नहीं करने से भी क्या होता है वो भी दिखा देता हूँ। ठीक है, मैं इसको पहले गाउन नहीं करूँगा, उसके बाद गाउन करके भी दिखा दूंगा। ठीक है, मैं बेस को कनेक्ट कर लेता हूँ बेस बेस पीसीबी के साथ, उसके बाद इसको निक के साथ कनेक्ट करके आप लोगों को चला के दिखाता हूँ क्या प्रॉब्लम होगा। दोस्तों मैंने बेस को बेस पीसीबी से कनेक्ट कर चुका हूँ, और कनेक्ट करने के बाद देखिए ये जो हमारा फोकस का जो पीसेट होता है, फोकस का पीसेट का जो कनेक्शन होता है, मैं डायरेक्ट इस पे कनेक्ट कर चुका हूँ। लेकिन ये दूसरा वाला जो फोकस का कनेक्शन है मैं उसको ओपन करके रखा हूँ, और ये, ये वाला जो पहला वाला था ये हमारे रेजिस्टेंस के साथ और हमारा ग्राउंड के साथ जो पाती लगा हुआ है उस पे साथ ये कनेक्टेड है। मतलब ये वाला अभी तक ये वाला फॉल्स है। और पहले वाला जो बेस था, ये वाला बेस पे क्या हुआ, जो पहला वाला जो पॉइंट था ये वाला पॉइंट के साथ हमारा पाती के साथ रेजिस्टेंस के साथ कनेक्टेड था, लेकिन ये वाला कनेक्शन हमारे ये वाला पॉइंट से ओपन था, और ये वाला पॉइंट तो ओपन था, लेकिन ये दूसरा वाला जो ग्राउंड दिया गया है ये ग्राउंड के साथ कनेक्टेड था, और ये वाला पॉइंट हमारा ग्राउंड किया गया था, लेकिन ये अभी तक ओपन है। इसको ना नहीं ग्राउंड करने से क्या प्रॉब्लम होता है वो दिखाने के लिए ये वाला वीडियो बना रहा हूँ और बता रहा हूँ। और देखिए ये तो मैंने कनेक्ट कर दिया इस पर, और पीछे वाला जो हमारा पहले वाला जो ग्राउंड था, ये वाला जो ग्राउंड होता है, ये वाला ग्राउंड को इसका साथ कनेक्शन जो होता है, जो ग्राउंड होता है, ये हमारा ये वाला पिन नहीं कनेक्ट हो रहा था, ये ज़्यादा दूर था, इसीलिए ये पिन को मैंने वायर के साथ कनेक्ट करके ये वाला पिन के साथ ग्राउंड कर दिया। मतलब नॉर्मल सा जो कनेक्शन होता है, कनेक्शन होता है उसको कर दिया। और करने के बाद इसको क्या करेंगे, ये बेस पीसीबी को मैं निक निक के साथ कनेक्ट कर दूंगा। निक के साथ कनेक्ट करने के बाद जो हमारा दूसरा वाला जो फोकस को मैंने छोड़ दिया है उसको गाउंड नहीं किया है। गाउंड नहीं करने से भी क्या प्रॉब्लम होगा इसीलिए दिखा रहा हूँ।
ये हो गया हमारा कनेक्शन। मैंने कनेक्शन कर दिया हूँ और कनेक्ट करने के बाद मैं टीवी को पावर दूंगा। देखिए मैं टीवी को पावर देता हूँ और पावर देने के बाद आप लोग सुन सकते हैं शायद हमारा अंदर में स्पार्किंग हो रहा है। देखिए जो हमारा बेस नया वाला जो बेस लगाया हुआ है वो बेस पे हमारा स्पार्किंग हो रहा है। क्यों स्पार्किंग हो रहा है दोस्तों? जो मैं दूसरा वाला जो कनेक्शन को मैंने छोड़ दिया था, ये वाला दूसरा वाला जो कनेक्शन को छोड़ दिया था, यही जो फोकस का जो वोल्टेज होता है, वोल्टेज जाके इस वाला जो फोकस होता है वो फोकस तो हमारा ग्राउंड के साथ कनेक्टेड नहीं है, इसीलिए ही ये वाला फोकस पे हमारा स्पार्किंग हो रहा है। इसीलिए क्या करेंगे, ये वाला जो मैं एक वायर लूँगा, वायर लेके ये जो दूसरा वाला जो पॉइंट है, ये दूसरा वाला पॉइंट पे कनेक्ट कर दूंगा और कनेक्ट कर देने के बाद इसको डायरेक्टली मैं इसको ग्राउंड कर दूंगा। ग्राउंड कर देने से क्या होगा, जो हमारा पीछे साइड पे जो ग्राउंड किया गया था वो मैं एक वायर के साथ ग्राउंड कर दूंगा, तो सेम कैटेगरी का बेस आ जाएगा और सेम कैटेगरी का काम करेगा। वही जो स्पार्किंग हो रहा था अंदर में, नया वाला बेस के अंदर में, वो भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, मैं इसको सोल्डरिंग कर लेता हूँ। ये जो येलो वाला वायर है ये तो हमारा डायरेक्ट ग्राउंड के साथ जो नॉर्मली जो कनेक्शन होता है उसको कर दिया हूँ। और ये दूस-, दूसरा वाला जो ग्रीन वाला जो वायर लेके मैं ये दूसरा वाला जो फोकस होता है दूसरा वाला फोकस के साथ कनेक्ट कर दिया हूँ, उसको भी मैं ग्राउंड कर चुका हूँ। और ग्राउंड कर देने के बाद टीवी को फिर से पावर देंगे। पावर देने के बाद क्या होता है वो देख लेंगे, क्योंकि ये ब्लो ब्लोअर पिक्चर था, जो हमारा अंदर में पिक्चर था क्लियर नहीं हो पा रहा था, वो प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। देखिए दोस्तों, मैं टीवी को पावर दे चुका हूँ और अंदर में बेस का अंदर में जो स्पार्किंग का आवाज़ हो रहा था वो वाला भी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। और हम लोग टीवी पे भी पिक्चर देखेंगे। जो हमारा देखिए हमारा टीवी का पूरी तरह से पिक्चर क्लियर हो चुका है। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था टीवी का ब्लोअर प्रॉब्लम था, वो ब्लोअर प्रॉब्लम को मैंने सही करने के लिए जब मेरा चेक किया तो हमारा ये बेस खराब निकला। और बेस खराब निकलने के बाद हमारा जब मार्केट में गया तो ये सिंगल वाला बेस था, बेस फोकस वाला बेस था, सिंगल फोकस वाला बेस था, इसीलिए दूसरा वाला पॉइंट को काउंट किया गया था। लेकिन मेरे मेरा भैया जो मार्केट में था वो दिया मेरे मुझे डबल फोकस वाला बेस, इसीलिए इसका जो गाउन किया गया था जो पॉइंट को, वो वाला पॉइंट से गाउन नहीं है, इसीलिए मैंने डायरेक्टली दूसरा वाला जो पॉइंट था दूसरा वाला पॉइंट पे मैंने एक वायर लिया, वायर लेके कनेक्ट करके उसको डायरेक्टली ग्राउंड कर दिया। और ग्राउंड कर देने के बाद दोस्तों देखिए हमारे टीवी पे जो प्रॉब्लम था वो वाला स्पार्किंग होने का जो प्रॉब्लम हो रहा था वो वाला प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया है और हमारा टीवी पे जो ब्लोअर पिक्चर था वो वाला भी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।